दिल्ली में बेकाबू कोरोना की रफ्तार पर एल जी संग मंथन करेंगे सी एम केजरीवाल। बैठक में लॉकडाउन पर हो सकती है चर्चा।
दिल्ली में कोरोना का अब तक का सबसे बड़ा विस्फोट, चौबीस घंटे में आए सत्रह हजार से ज्यादा नए केस, एक सौ चार लोगों की हुई मौत।
दिल्ली की tihar jail में कोरोना विस्फोट, दो कैदियों की मौत, एक सौ नब्बे कैदी, तीन सौ चार जेल स्टाफ और दो डॉक्टर कोरोना संक्रमित।
दिल्ली सरकार का बड़ा फैसला, पांच स्टार होटल बनेंगे अस्पताल, बैंक्वेट हॉल और स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स भी बनेंगे अस्थायी अस्पताल।
दिल्ली में होटल में भर्ती होने पर भुगतान मरीज करेगा। फाइव स्टार के लिए रोजाना पांच हजार रुपए देने होंगे, थ्री या फोर स्टार के लिए रोजाना चार हजार रुपए।
कोरोना के बढ़ते मरीजों के इलाज के लिए दिल्ली में कोविड अस्पताल बनाएगा डी आर डी ओ, एयरपोर्ट के पास सरदार पटेल अस्पताल बनेगा।
कोरोना के बढ़ते संक्रमण और लॉकडाउन के डर से नहीं रुक रहा है पलायन। दिल्ली के आनंद विहार बस टर्मिनल के बाहर प्रवासियों की भारी भीड़।
महाराष्ट्र में ब्रेक the chain मुहिम, पूरे सूबे में धारा एक सौ चौवालीस लागू, जरूरी सेवाओं को छोड़कर बाकी सब बंद।
नाइट कर्फ्यू के बाद मुंबई के मरीन ड्राइव में भी सन्नाटा, चप्पे चप्पे पर पुलिस, आठ बजे के बाद नहीं दिखी लोगों की भीड़।
नागपुर में नाइट कर्फ्यू के दौरान सड़कों पर पुलिसकर्मी तैनात, bank, e commerce, petrol pump खुले रहेंगे।
मुंबई में सख्ती पर बोले डी जी पी संजय पांडे, रोजमर्रा की चीजों की कोई कमी नहीं होगी, जरूरी काम के लिए आपको बिल्कुल नहीं रोका जाएगा।
रेमडेसिविर इंजेक्शन की कमी के बीच महाराष्ट्र के स्वास्थ्य मंत्री राजेश टोपे की डॉक्टर से अपील, कहा कि जिन्हें जरूरत है सिर्फ उन्हें ही रेमडेसिविर इंजेक्शन दिया जाए।
बढ़ते संक्रमण के चलते महाराष्ट्र में बड़ी सख्ती का व्यापारियों ने किया विरोध, कहा सरकार ने जो ऑर्डर दिया है बहुत ही कंफ्यूजिंग है।
महाराष्ट्र में चौबीस घंटे में अट्ठावन हजार नौ सौ बावन नए कोरोना संक्रमित मिले, दो सौ अठहत्तर लोगों की हुई मौत।
कोरोना से अब तक महाराष्ट्र पुलिस के तीन सौ तिहत्तर जवानों की मौत, तीन हजार एक सौ साठ सक्रिय मामले।
महाराष्ट्र में एक करोड़ ग्यारह लाख लोगों को वैक्सीन लगी, राजस्थान और उत्तर प्रदेश में भी वैक्सीनेशन का आंकड़ा एक करोड़ के पार पहुंचा।
कोरोना पर पी एम मोदी का राज्यपालों और उपराज्यपालों के साथ महामंथन, कई अहम मुद्दों पर हुई चर्चा। बैठक में उपराष्ट्रपति वेंकैया नायडू भी थे शामिल।
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहा कि राज्यपाल जन भागीदारी के अहम पिलर, कोरोना के खिलाफ जंग में पूरे समाज को एकजुट होना होगा।
सरकार ने कोरोना के इलाज में काम आने वाले रेमडेसिविर इंजेक्शन का उत्पादन और सप्लाई बढ़ाने को दी मंजूरी। सरकार ने दाम करने कम कम करने को कहा।
कोरोना ने तोड़े अब तक के सारे रिकॉर्ड, चौबीस घंटे में एक लाख चौरासी हजार केस आए सामने, एक दिन में एक हजार से ज्यादा लोगों की मौत हुई।
राजस्थान में परीक्षाओं को लेकर मुख्यमंत्री अशोक गहलोत का बड़ा फैसला, माध्यमिक शिक्षा बोर्ड की दसवीं और बारहवीं की परीक्षाएं स्थगित की।
राजस्थान में बीते चौबीस घंटे में कोरोना के छह हजार दो सौ नए मामले आए सामने, उनतीस लोगों की हुई मौत।
जयपुर में कोरोना वैक्सीन की तीन सौ बीस डोज चोरी, कनवाती अस्पताल से वैक्सीन गायब होने से हड़कंप।
उत्तर प्रदेश में पिछले चौबीस घंटे में कोरोना के बीस हजार पांच सौ दस नए केस, अड़सठ लोगों की हुई मौत।
यू पी की राजधानी लखनऊ से सामने आई हैरान करने वाली तस्वीरें, अस्पताल में सोशल डिस्टेंसिंग की उड़ी धज्जियां, टेस्ट के लिए सिविल अस्पताल पहुंचे थे लोग।
कोरोना को लेकर सी एम योगी आदित्यनाथ का बड़ा आदेश, पूरे यू पी के गांव और शहरों में क्वारंटीन सेंटर बनाने के लिए सभी डी एम को दिए निर्देश।
यू पी में बढ़ रही कोरोना संक्रमण के बीच सी एम योगी ने कहा, नहीं होगी अस्पतालों में बेड और ऑक्सीजन की कमी। अहमदाबाद से रेमडेसिविर इंजेक्शन की पच्चीस हजार डोज मंगवाई।
यू पी के डिप्टी सी एम दिनेश शर्मा ने कहा कि शासन और प्रशासन एक सहायक के रूप में काम कर रहा है, जनप्रतिनिधियों से कोरोना चेन तोड़ने में भागीदारी बनने को कहा।
वाराणसी में कोरोना को लेकर सख्ती, वाराणसी पुलिस कमिश्नर के आदेश के बाद बॉर्डर हुए सील।
उत्तराखंड में कोरोना विस्फोट, एक दिन में कोरोना के एक हजार नौ सौ तिरपन नए मामले आए सामने।
बिहार में चौबीस घंटे में कोरोना के चार हजार सात सौ छियासी नए केस, पटना में सबसे ज्यादा एक हजार चार सौ तिरासी मामले।
बिहार में पटना के सबसे बड़े अस्पताल एन एम सी एच में मरीजों को नहीं मिल पा रहा है इलाज। परिजनों का आरोप, समय पर इलाज न मिल पाने से दम तोड़ रहे हैं मरीज।
झारखंड में कोरोना की दूसरी लहर बेहद खतरनाक, यू के स्ट्रेन और डबल वेरिएंट स्ट्रेन की हुई पुष्टि।
मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ में कोरोना संक्रमण से लगातार बिगड़ रहे हैं हालात। छत्तीसगढ़ में बीते चौबीस घंटे में चौदह हजार से ज्यादा नए केस, तो मध्य प्रदेश में नौ हजार सात सौ बीस नए मामले सामने आए।
मध्य प्रदेश के जबलपुर से आई दर्दनाक तस्वीरें, चौहानी शमशान घाट पर हर दिन दो दर्जन से ज्यादा शवों का अंतिम संस्कार, घंटों करना पड़ता है इंतजार।
मध्य प्रदेश में कोरोना से निपटने के लिए सरकार ने बनाई तेरह सदस्यों की टीम, नोबेल पुरस्कार विजेता कैलाश सत्यार्थी शामिल।
हिमाचल में दसवीं, बारहवीं और अंडर ग्रेजुएशन की परीक्षाएं सत्रह मई तक स्थगित, सी एम जयराम ठाकुर का सूबे में लॉकडाउन से इनकार।
गुजरात में पहली बार चौबीस घंटे में कोरोना के सात से ज्यादा नए मामले, तिहत्तर लोगों की गई जान।
गुजरात के राजकोट में भी कोरोना से हाहाकार, रामनाथपुरा में चौबीस घंटे में अड़तीस शवों का अंतिम संस्कार, कोरोना के लिए चार शमशान घाट आरक्षित।
केरल में कोरोना के आठ हजार सात सौ अठहत्तर नए मामले आए सामने, जब पिछले चौबीस घंटे में बाईस लोगों की हुई मौत।
पश्चिम बंगाल में कोरोना की रफ्तार तेज, बीते चौबीस घंटे में कोरोना के पांच हजार आठ सौ बानवे नए मामले।
उत्तर प्रदेश में पंचायत चुनाव के पहले चरण का मतदान, अठारह जिलों में हो रही है वोटिंग।
तृणमूल कांग्रेस के नेताओं ने चुनाव आयोग से की मुलाकात, पी एम मोदी और अमित शाह पर रैलियों में आचार संहिता के उल्लंघन का आरोप।
बंगाल के मुख्य चुनाव अधिकारी ने सोलह अप्रैल को बुलाई सर्वदलीय बैठक, कोरोना गाइडलाइंस का सख्ती से पालन करवाने पर होगी चर्चा।
पश्चिम बंगाल के आसनसोल में ममता पर बरसे नड्डा, कहा किसान सम्मान निधि के खिलाफ ममता नहीं मिल पाया छिहत्तर लाख किसानों को लाभ।
पश्चिम बंगाल के दार्जिलिंग में राहुल गांधी ने बी जे पी पर बोला हमला, कहा जिस दिन बी जे पी की विचारधारा बंगाल में आ गई उस दिन बंगाल में आग लगेगी।
कोरोना संकट पर बोले राहुल गांधी, कहा कोरोना के नाम पर देश में चल रहा है ड्रामा, किसी ने घंटी बजाई तो कोई कर रहा है खेला।
दिल्ली के पश्चिम पुरी की झुग्गियों में लगी भीषण आग, दमकल की छब्बीस गाड़ियों ने आग पर काबू पाया।
राजधानी दिल्ली में प्रॉपर्टी डीलर की गुंडागर्दी, दफ्तर बुलाकर पुलिस वाले को सरेआम पीटा, वीडियो वायरल होने के बाद पुलिस ने दर्ज किया केस।
नोएडा में अडानी समेत दस कंपनियां करेंगी तीन हजार आठ सौ सत्तर करोड़ का निवेश, पचास हजार से ज्यादा लोगों को मिलेगा रोजगार।